नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना को लेकर के देश और दुनिया से आ रही नकारात्मक खबरों के बीच पहली सकारात्मक खबर आई Britain से, जिसने कि Pfizer की पहली वैक्सीन को मंजूरी दे दी है और टीका अगले हफ्ते लगने जा रहा है। और अब भारत की बारी है। भारत से भी खबर आ रही है कि इस महीने के अंत तक corona vaccine का पहला टीका मिल सकता है और उसकी प्रायोरिटी भी तय कर ली गई है कि किन लोगों को पहले लगाया जाएगा। ये अच्छी खबर दी है aiims के डायरेक्टर डॉक्टर गुलेरिया ने। दरअसल भारत में पाँच से लेकर छः टीके पे तेज़ी से काम चल रहा है। उसमें से तीन टीके विदेशी कंपनियों के हैं और तीन टीके भारतीय हैं, जो कि जिसमें भारत बायोटेक जो है उसका काम सबसे तेज़ी से चल रहा है और तीसरे चरण का ट्रायल चल रहा है। वैक्सीन का नाम है कोवैक्सीन। और यदि बात करें जो सबसे एडवांस स्टेज में है oxford astrazeneca का, तो वो टीका बनाने का जिम्मा जो है वो sii के है पास है, जो कि pune की सबसे फार्मा बड़ी फार्मा वैक्सीन कंपनी है। और उसने बयान दिया था कि बहुत जल्दी ये टीका हम उपलब्ध कराने जा रहे हैं। तो अब aiims के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा है कोरोना के टीके की सुरक्षा और प्रभावकारिता से बिल्कुल भी समझौता नहीं किया गया है। और ये जो टीका, यानी कि बात हो रही है oxford astrazeneca के covishield की, वो सत्तर से अस्सी हज़ार लोगों को दिया गया है। कोई गंभीर प्रतिकूल प्रभाव नहीं देखा गया। डेटा से पता चल रहा है कि अल्पावधि में टीका सुरक्षित है। डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा है कि शुरुआत में टीका सभी को देने के लिए पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं होगा। हमें ये देखने के लिए एक प्राथमिकता सूची की आवश्यकता है कि हम उन लोगों का टीकाकरण करें जिनको कोरोना के कारण मरने की संभावना अधिक है। बुजुर्ग आ, जो लोग हैं, फ्रंट लाइन पे स्वास्थ्यकर्मी हैं, इनको पहले लगाया जाएगा। जैसा कि आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले दिनों जो समीक्षा बैठक की थी उसमें प्रायोरिटी तय की गई थी और राज्यों से सलाह मांगी गई थी, उसके बाद फाइनल प्रायोरिटी तय की जाएगी। पहली बार जो टीका लगाने की बात है वो मेडिकल स्टाफ को है, चाहे पैरामेडिकल स्टाफ हो या डॉक्टर्स हों। उसके बाद जो सफाई कर्मी हैं और जो फ्रंट पे तैनात रहते हैं वो हैं, फिर बुजुर्ग लोग हैं, फिर वो लोग हैं जिन्हें जो कोई ना कोई बीमारी है। तो इस तरीके से प्रायोरिटी तय की जा रही है और अच्छी मात्रा में एंटी प्रोडक्शन देंगे ये टीके, कोरोना वायरस से सुरक्षा देना शुरू कर देंगे या कम कई महीनों तक चलेगा। हमें इम्यूनिटी वैक्सीन के प्रकार देखने की ज़रूरत है। aiims के निदेशक ने कहा कि वैक्सीन रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज बनाने और इसे सुरक्षित रखने के लिए काम चल रहा है। इसके अलावा केंद्र और राज्य स्तर पर टीकाकरण वितरण योजना के लिए युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। चेन्नई में corona vaccine के ट्रायल पर प्रभाव को लेकर के जो दावा किया गया था कि एक व्यक्ति पे इसका निगेटिव असर हुआ, उसको लेकर के रणदीप गुलेरिया ने कहा कि जब हम बड़ी संख्या में लोगों को टीका लगाते हैं तो उनमें से कुछ को कोई ना कोई बीमारी हो सकती है जो टीके से संबंधित नहीं हो सकती। यही दावा जो है sii ने भी किया था कि जो व्यक्ति दावा कर रहा है वो उसे कोई दूसरी दिक्कत होगी, इस टीके की से उस दिक्कत का कोई मतलब नहीं है। कोरोना के लहर पे भी उन्होंने बोला है डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने, और उन्होंने कहा कि मरीजों की संख्या में लगातार गिरावट देखी जा रही है, उम्मीद है कि ये आगे भी जारी रहेगा और अगले तीन महीने में महामारी को कंट्रोल करने में मदद मिलने की उम्मीद है। जहाँ तक दुनिया की बात करें तो सबसे पहले Pfizer की वैक्सीन को Britain में टीका लगाने की मंजूरी दी गई है। वहीं से सबसे बड़ी खबर आई थी, उसने चार करोड़ डोज भी खरीद लिया था और अब भारत से ये अच्छी खबर आ रही है कि भारत में भी मंजूरी मिलने जा रही है। तो आ, इस पूरी खबर पे जो भी कोरोना से लेकर के रिलेटेड जो भी खबरें हैं उस पे हम नज़र बनाए हुए हैं। जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा, अच्छी खबर मिलेगी, उसको हम आपसे साझा करेंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।